आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आप प्ले स्टोर से कोई भी एप्लीकेशन इंस्टॉल कर रहे हैं और यहाँ पर आपका एप्लीकेशन इंस्टॉल नहीं होता है, आपको यहाँ पर इस टाइप से प्रॉब्लम आती है Waiting for WiFi, तो ये प्रॉब्लम आप कैसे ठीक कर सकते हैं, आइए आज की इस वीडियो में जानते हैं। यहाँ पर इस प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए आप यहाँ पर सबसे पहले इसे कैंसिल कर दीजिए और कैंसिल करने के बाद आप बैक आइए और यहाँ पर प्ले स्टोर में आने के बाद आपको ऊपर की तरफ अपनी जीमेल आईडी का फ़ोटो शो हो जाएगा, तो आप अपनी जीमेल आईडी के फ़ोटो पर क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद आपके सामने ये वाला पेज आ जाएगा। उसके बाद आपको नीचे मिलेगा एक सेटिंग्स का ऑप्शन, तो आप यहाँ पर सेटिंग्स वाले ऑप्शन पर क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद आपके सामने प्ले स्टोर की सेटिंग्स में फर्स्ट ऑप्शन आएगा जनरल, सेकंड ऑप्शन आएगा नेटवर्क प्रेफरेंसेस का, तो आप इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद एक ऑप्शन आएगा ऐप डाउनलोड प्रेफरेंस, इस पर आप क्लिक करिए। यहाँ पर एक ऑप्शन आपको मिलेगा ओवर एनी नेटवर्क, तो आप इस पर क्लिक करके ये वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद नीचे डन पर क्लिक कर दीजिए। उसके बाद बैक आ जाइए और अब यहाँ पर आप चेक कर सकते हैं, एप्लीकेशन को इंस्टॉल करके चेक कर लीजिए और आपकी ये प्रॉब्लम अब ठीक हो जाएगी। तो इस तरह से आप Waiting for WiFi एरर को सॉल्व कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।